ज़िंदगी बस एक बार मिली है, इसको कैसे जीना है ये आपके हाथ में है, ये आपके डिसीजन है, ठीक है। देखिए, दो रास्ते होते हैं हमेशा, एक सही रास्ता और एक गलत रास्ता। जब हम गलत रास्ते पे चलते हैं तो हमें स्टार्टिंग में लगता है कि वाह बड़े मज़े आ रहे हैं भाई, ठीक है, एकदम मज़ा आ गया, इसे कहते हैं लाइफ। लेकिन ये बहुत लंबा नहीं चलने वाला है, ठीक है। लेकिन अगर आप सही रास्ते पे चलते हैं ना तो शुरुआत में आपको बड़ी दिक्कतें होंगी, ठीक है, क्योंकि ना ऊपर वाला क्या करता है ना, वो हमेशा सबके टेस्ट लेता है, ठीक है ना। और स्पेशली अगर आप सही रास्ते पे चलते हो तो आपके बहुत ज़्यादा टेस्ट होते हैं, है ना, ठीक है। तो उस पर यकीन रख के एकदम प्रॉपर तरीके से आपको हमेशा हमेशा उस पर यकीन रखना है, हालात कितने भी बुरे हों, ठीक है। कहते हैं ना कि जिसका कोई नहीं होता उसका भगवान होता है, वो इसलिए ही बोलते हैं, ठीक है, कि हमेशा ध्यान रखें, हमेशा सही करें, ठीक है, क्योंकि लाइफ सिर्फ एक बार मिली है। अपने टैलेंट पे हमेशा काम करें, ठीक है। कभी भी एक बात का हमेशा ध्यान रखना है कि टैलेंट आपका कभी वेस्ट नहीं होना चाहिए, ठीक है। अगर आप उस पर काम नहीं करोगे ना तो अक्सर लोगों का टैलेंट ऐसे ही वेस्ट चला जाता है, ठीक है। हर इंसान के अंदर ना कुछ ना कुछ यूनिक चीज़ें होती हैं और उसे ये बात पता भी होती है, ठीक है ना, कि हाँ ये मेरा ऐसा एरिया है जिस पे अगर मैं काम करूँ ना तो मैं आगे बढ़ सकता हूँ। पर वो उस पे काम करने की बजाय अननेसेसरी चीज़ों पे फोकस करता है जिसकी उसको ज़रूरत भी नहीं है। तो हमेशा ध्यान रखें कि अपने टैलेंट पे काम करें और अपने जो डिसीजंस हैं ना वो बहुत सोच समझ के लें, ठीक है। और लाइफ में हमेशा सही रास्ता ही चूज करें। सही रास्ता सेलेक्ट करने से क्या होता है ना कि शुरुआत में आपको लगेगा कि मुश्किल हो रही है, लेकिन धीरे-धीरे आप देखोगे कि मुश्किलें कम हो जाएंगी और एक टाइम पे आपको कोई भी चीज़ आपके लिए, मतलब देखो छोटी-छोटी बातें बताऊं, जैसे ना कुछ लोग मुझे बोलते हैं कि सुबह नहीं उठा जाता, रात को नींद नहीं आती है, ठीक है ना, ये नहीं होता है। मतलब लोगों के लिए सिर्फ इतनी सी चीज़ भी बहुत बड़ी बात है कि सुबह नहीं उठा जा रहा, ठीक है ना। तो ये भी उनके सामने एक चैलेंज है। तो सोचो कि मतलब तो यहाँ पे ना ये सब आपके डिसीजंस की वजह से है, ठीक है ना। आप, आप किसी चीज़ के प्रति अगर काम करते हैं और लगन है आपकी कि हाँ मुझे ये चीज़ करनी है, तो आपको ये बात ध्यान में रखनी होगी कि आपके पास कोई और ऑप्शन नहीं है, ठीक है। थोड़े टाइम के लिए अक्सर आ-, लोग ऐसे कर सकते हैं, वो चीज़ ठीक है कि भाई अगर आपके कोई सपने हैं, आपका कोई टैलेंट है, ठीक है ना, आप उस पर हमेशा काम करते रहिए। साइड बाय साइड अगर आपका कोई फाइनेंशियली सपोर्ट नहीं है तो आप स-, ज़रूर, ठीक है ना, आप अपने लिए साथ में कोई पार्ट टाइम जॉब वगैरह ज़रूर करते रहें, ठीक है ना। तो एक चीज़ ज़रूर याद रखें हमेशा, भीड़ का हिस्सा कभी नहीं बनना है, ठीक है। अगर आप भीड़ से हट के चलोगे ना तो ही आप हमेशा लीडर कहलाओगे, है ना, ठीक है ना। एक यूनिक क्वालिटी आपके अंदर है, सबके अंदर होती है, ठीक है ना। बस बाकी लोगों में और कुछ लोगों में क्या फ़र्क होता है कि भाई कुछ लोग उस पर काम करते हैं तो वो आगे निकल जाते हैं, और जो लोग ज़्यादातर लोग उस पर काम नहीं करते हैं, है ना, अपना टाइम वेस्ट करते हैं ऐसी चीज़ों पे जिस रास्ते पे उनको जाना भी नहीं है, है ना। तो इन बातों का हमेशा ध्यान रखें, ठीक है ना। हर चीज़ जब आप डिसीजन लेते हो ना, देखिए मैं तो पर्सनली क्या करता हूँ, मैं आपको बताता हूँ ईमानदारी से कि मैं सोने से पहले ना हमेशा आधा घंटा एक घंटा हमेशा सोचता हूँ, ठीक है, और सोचता हूँ और उसमें चीज़ें मैं हमेशा डेली, मतलब मैं अपने आप को ये याद दिलाता हूँ, ये अपने आप को बताता हूँ कि मैं लाइफ से क्या चाहता हूँ, समझ रहे हो। तो khud se baate करता हूँ, ठीक है, वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। इससे आपको रियलाइज़ होता है और चीज़ें ना आपको पता हो जाती है कि हाँ भाई ये चीज़ करनी है, तो वो आपका फिक्स हो जाता है एकदम, ठीक है ना। I hope clear होगा, ठीक है ना। ये हमेशा ध्यान रखें कि आप बाकी लोग कर रहे हैं इसलिए मैं कर रहा हूँ, ये सही नहीं है, ठीक है ना। कोई चीज़ अगर आप करना चाहते हैं, वो चीज़ आपके लिए इम्पोर्टेंट है, वो आपका सपना है, तो आप उसको करें, ठीक है। और लाइफ एक है, तो मतलब ऐसा भी नहीं है कि कोई एज होती है सपने पूरे करने की, मतलब ऐसा नहीं है कि आप 20 साल के हैं तो सपने पूरे 20 साल की उम्र में ही होने चाहिए। भाई सपने सपने होते हैं, 80 साल की उम्र में भी पूरे हो जाएं, ठीक है ना, 60 में भी हुए, ठीक है ना, 50 में, 20 में, ये तो ठीक है, क्योंकि सबके हालात ना एक जैसे नहीं होते कभी भी। आप ये बात अच्छे से जानते हो कि अगर आपका दोस्त है, आप लोग, आप लोगों का ग्रुप में, अपने ग्रुप में देखोगे आप, तो हो सकता है कि आप 4-5 दोस्त हैं, तो आप अपने ग्रुप में देखोगे तो फाइनेंशियली, फैमिली वाइज या फिर हर तरीके से, इमोशनली, सामाजिक तरीके से ना हम सब में डिफरेंस रहा है, ठीक है ना। तो भाई हो सकता है ना, ठीक है ना, किसी एक का फाइनेंशियली बैकग्राउंड अच्छा ना हो, ठीक है, तो उसके लिए तो भाई 100 रुपये भी बहुत इंपॉर्टेंट होंगे, ठीक है ना, जबकि दूसरे इंसान के लिए उसका फाइनेंशियल बैकग्राउंड हो सकता है बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो, है ना, तो उसके लिए तो 100 रुपये क्या मतलब 10,000 रुपये भी कोई मायने नहीं रखेंगे कि यार कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है ना। ये सब है ना, ये चीज़ें हमेशा ध्यान रखना है। एक बात, अक्सर लोग ना अपनी गरीबी को कोसते हैं, वो सोचते हैं कि अरे यार मैं तो गरीब हूँ। गरीब होना ना मतलब एक क्वालिटी है, ईमानदारी से बता रहा हूँ, मतलब गरीबी है ना आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी है, इसको अपॉर्चुनिटी के रूप में देखो आप, समझ रहे हो, ठीक है ना। ऐसी चीज़ें ना आपको बहुत कुछ सिखाएंगी ज़िंदगी में, जितना टूटोगे ना उतने ही अच्छे तरीके से दोबारा से जुड़ोगे, हमेशा ध्यान रखना, ठीक है ना। ये आपके डिसीजन होते हैं जब आप गिरते हो ना कि आपको अब क्या करना है, मतलब आप अब आप दोबारा से उसी रास्ते पे, अच्छे रास्ते पे चलते हो या बुरे पे, ये आपके डिसीजन पे होता है, समझ रहे हो, ठीक है ना। तो लाइफ में ना ऐसा कोई इंसान नहीं है कि जिसके साथ प्रॉब्लम नहीं हो, मतलब आप सक्सेस हो जाओ, कितने भी पैसे कमा लो या कुछ भी कर लो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
ज़िंदगी में ना हमेशा दिक्कतें आती रहेंगी और वो दिक्कतें सोल्व करने में हम हमेशा लगे रहेंगे। लेकिन ना हम एक समझदार इंसान बन सकते हैं। वो समझदार इंसान इसी चीज़ से बन सकते हैं कि हम चीज़ों से ना बचना या भागना बंद कर दें, ठीक है। क्योंकि हम उस चीज़ से निकल के जाएंगे ना तो ही हमें पता लगेगा कि भाई इस चीज़ से कैसे आगे जाके हम मैनेज कर सकते हैं। भाई अब आप रोड से जा रहे हो, है ना, रोड पे ब्रेकर आते हैं, है ना, तो ब्रेकर है तो आपको पता है बार बार ब्रेकर आते हैं तो आपको आदत हो जाती है उनकी, समझ रहे हो, ठीक है। तो जब तक आप सीखोगे नहीं, ठीक है ना, अच्छा और बुरा, sahi aur galat, ये सारी चीज़ें हम हमारे साथ होती हैं या हमें दिखती हैं, तो ये ये सीखने का एक मौका होता है, ठीक है ना। और उसमें से ना गरीबी तो मेरा तो पर्सनली मानना है कि मतलब मैंने इतने बुरे हालात देखे हैं ना, ठीक है, तो मतलब ये एक मौका होता है और ये मौका सबको नहीं मिलता है, ठीक है। तो हमेशा हर चीज़ जब भी आपके साथ कोई दिक्कत होती है, हमेशा जब दुख आते हैं ना आपके ऊपर और आपको लगता है अकेले बैठ के कि यार अब तो रोने का मन कर रहा है और मेरा तो कोई नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है, तो एक बात ध्यान रखना कि कहते हैं कि जिसका कोई नहीं ना उसका भगवान होता है, ठीक है ना। उस टाइम पे हमेशा ध्यान रखना कि जब तुम ये चीज़ें सोच रहे होते हो ना अकेले बैठ के, तो उस टाइम पर तुम्हारी सोच वो ऊपर वाला है ना, वो वो भी देख रहा होता है, तुम्हारे साथ ही बैठा है एक तरीके से। आप आप देखना कि मतलब आप आप सही रास्ते पे जाओगे ना तो ऐसा लगेगा कि जैसे कोई शक्ति हमारा साथ दे रही है, ठीक है। और गलत रास्ते पे जाओगे ना तो कभी खुश नहीं रह सकते हैं हम, और हमेशा ऐसा लगेगा कि अधूरापन सा है कुछ, है ना। कभी भी ना कोई भी इंसान किसी दूसरे इंसान के साथ गलत करके खुश रह ही नहीं सकता, सीधा सा ही रूल है, है ना। तो आपको क्या करना है, आप अपनी टैलेंट पे हमेशा काम करें, अपने टैलेंट पे काम करें, ठीक है। और हमेशा ध्यान रखें कि अगर आप चाहते हैं कि मुझे ये करना है, मेरा ये सपना है, तो आप उसको कभी भी पूरा कर सकते हैं। अगर अब ये ज़रूरी नहीं है कि अभी आप 40 साल के हैं, मान लो कोई अभी वीडियो देख रहा है, वो सोचे कि मैं तो 40 साल का हो गया, अब मेरे तो कोई सपने नहीं रहे, ऐसा कुछ नहीं है। मैंने एक बार अखबार में पढ़ा था, ठीक है ना, कि अमेरिका में एक बंदा था, ठीक है ना, 65 के आसपास उसकी एज थी, जहाँ तक मुझे अप्रोक्सीमेट ध्यान है। तो ना एक दो दो तीन साल पहले की बात मैंने पढ़ी थी, तो उसमें ने ये लिख रखा था कि वो ना मतलब क्या करते थे, वो जो बुजुर्ग थे वो पार्क वार्क में टहलते थे खूब। अब इतनी एज में तो दवाइयाँ वगैरह खाते थे खूब, ये सब चीज़ें चलती थी। उसकी लाइफ एकदम मतलब उसको लगता था यार ये भी कोई ज़िंदगी हुई भाई, इस एज में होता भी ऐसा है ना। लेकिन एक टाइम पे ना उसने ना ये डिसीजन लिया कि मुझे ना ये चीज़ है ना बंद करनी है, ठीक है, कि मतलब अपने आप को इस तरीके का लाचार मुझे नहीं रहना है, ठीक है, इस तरीके का नहीं अपने आप को मैं देख सकता। तो तुरंत जब उसने डिसीजन लिया ना, तो उसके बाद उसने क्या किया, धीरे धीरे एक्सरसाइज करना शुरू की, और बीमारियों से अपना मन हटा के और अपने आप को एक हेल्दी इंसान के रूप में देखना शुरू किया कि मैं, मेरी हेल्थ एक दिन ऐसी हो जाएगी और मैं ऐसा ही हूँ, ठीक है ना, मुझे ज़्यादा दवाइयों की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, मैं ये चीज़ कर सकता हूँ। धीरे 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 मैंने सुना है कि उसने सिक्स पैक बना लिए थे सिक्सटी फाइव ईयर ओल्ड की एज में। तो हमारे सामने ना बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जिनमें आप अगर दुनिया के सबसे बड़े बड़े अरबपति भी उठाओगे ना, आप बड़ी बड़ी कंपनीज के मालिक, तो ज़्यादातर जो फोर्टी प्लस एज होती है ना, फोर्टी आफ्टर फोर्टी, ठीक है ना, तभी इंसान कामयाब होता है। क्योंकि देखिए, एक मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, आप में से बहुत सारे वीडियो देख रहे होंगे, किसी की एज हो सकता है कि सत्रह साल हो, किसी की हो सकता है पैंतीस साल हो, किसी की हो सकता है साठ साल हो। आप सब जानते हैं कि जो बड़े एज के हैं वो इस बात को अच्छे से समझ सकते हैं, ठीक है ना। जो थर्टी प्लस एज होती है या फोर्टी प्लस है तो ज़्यादा अच्छे से समझ सकते हैं। क्या कि जब हमारी एज कम होती है ना तो हमने चीज़ें पहले देखी नहीं होती कभी भी लाइफ में, है ना। तो हमें ना हर चीज़ ऐसे लगता है कि अरे हम हम कुछ भी खाने पीने की चीज़ें भी हमें ना बहुत अलग महसूस कराती है, फीलिंग एकदम पहली वाली फीलिंग होती है, नई फीलिंग होती है हमारे लिए। तो वो फीलिंग है ना बहुत इंपॉर्टेंट होती है। वो एकदम ऐसा लगता है कि हाँ ये ठीक है। और हमें कोई चीज़ पता लगती है ना कि तो लगता है कि हाँ मैं ये करूँगा। हम सबके साथ ऐसा होता है, ठीक है ना। बचपन में हम सोचते हैं कि मैं ये बनूँगा, मैं ये कर दूंगा एक दिन, मैं वो हो जाऊँगा, ये देख कर दूंगा, इसके बाद ये हो जाएगा, ये कर दूंगा। धीरे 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 जैसे जैसे आगे बढ़ते हैं ना और थर्टी प्लस जब एज हो जाती है ना, तो हमें ना ज़िंदगी की काफ़ी कुछ चीज़ें समझ में आ जाती है। और उसमें से स्पेशली एक तो ये आ जाती है कि ये भाग दौड़ ना पूरी लाइफ लगी रहेगी, इसका ना कोई अंत नहीं होता, ठीक है। जब हम पैदा होते हैं ना और जब तक चले नहीं जाते इस दुनिया से, ठीक है ना, ये भाग दौड़ तो कभी ख़त्म नहीं होनी, ठीक है ना। लेकिन बीच सवाल उठता है कि इसके बीच में, मतलब जो बीच का टाइम है ना वो कैसे बिताए, ठीक है ना। हम हम लोग ना मतलब पैदा हुए, मेरा ऐसा मानना है पर्सनली, ये किसी की ज़रूरी नहीं है आप अपने डिसीजन हमेशा खुद से सोच के ले। पहले तो ज़रूरी नहीं है कि आप मुझसे इन्फ्लुएंस हो, ज़रूरी नहीं किसी और से इन्फ्लुएंस हो, लेकिन आप एक चीज़ ज़रूर जानते हो कि हर इंसान जानता है कि सही क्या है गलत क्या है। तो फिर सवाल ये उठता है कि फिर आप सही कर क्यों नहीं कर पाते हैं, ठीक है ना। क्योंकि ना हम बहुत टाइम तक चीज़ें सही चीज़ों में ना बहुत टाइम तक इन्वॉल्व होने में ना स्ट्रेस फील होता है लोगों को। उनको लगता है कि ज़बरदस्ती होती है, उनको लगता है कि ज़बरदस्ती मैं ये चीज़ कर रहा हूँ। ऐसा नहीं है, ये सिर्फ आदतों की बात है, ठीक है ना। तो अगर सिर्फ आदतें हम सुधार लेना, ठीक है, तो ज़िंदगी में बहुत कुछ बदल सकता है। हमने कई साल तक, ठीक है ना, अब सोचो ना, आप बार बार जिस चीज़ की प्रैक्टिस करोगे आप वो चीज़ें आपके लिए ईजी हो जाती हैं। तो वैसे ही हम क्या करते हैं ना, हमने गलत आदतों की प्रैक्टिस कर रखी है, ठीक है ना, तो हमें लगता है कि ठीक है यार। लेकिन अब जैसे कि सोने का ही एग्जाम्पल ले लो, भाई सुबह जल्दी नहीं उठ पाते, उसका रीज़न क्या है? क्योंकि हम बार बार प्रैक्टिस कर रहे हैं डेली लेट उठने की। अब एकदम से जल्दी से आप सोचो कि नहीं मैं अब सुबह चार बजे उठना स्टार्ट कर दूं तो not possible ना है, क्योंकि शरीर को भी, ठीक है ना, आदत ही नहीं है, आपने शरीर को आदत आदत ख़राब कर दिया है।
वैसे होता है लाइफ में भी, ठीक है। हमेशा ध्यान रखें कि जितना ज़्यादा तकलीफ़ आएगी ना लाइफ में, वो तकलीफ़ इंसान को बेहतर बनाने के लिए होती है, ठीक है ना। बस आप उस टाइम पे अगर थोड़ा सा पेशेंस रखें ना हम सब, कि मतलब थोड़ा सा पेशेंस कि यार ठीक है अभी मैं देखता हूँ इस चीज़ को, मतलब एकदम से डिसीजन नहीं लेना चाहिए, ठीक है ना। जब आदमी बहुत ज़्यादा खुश हो, बहुत ज़्यादा दुखी हो, ठीक है ना, तो एकदम से तुरंत डिसीजन नहीं लेना चाहिए। थोड़ा सा एक दिन दो दिन थोड़ा शांति रख के फिर डिसीजन लेने चाहिए, तो हमारे डिसीजन बहुत अच्छे होते हैं। ये मैं प्रैक्टिकली चीज़ें बता रहा हूँ आपको, मैं ये अपने ऊपर अप्लाई करता हूँ, ठीक है। स्पेशली आप ना, हमने सबको टाइम दे सक दे देते हैं, अब इतना टाइम वेस्ट करते हैं ना बहुत ज़्यादा आजकल तो, ठीक है, इतना टाइम वेस्ट करते हैं और फिर हम अपने आप को कभी टाइम नहीं देते लाइफ में, ठीक है ना। एक बात हमेशा ध्यान रखना कि लाइफ में ना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है खुद को टाइम देना। खुद के खुद को अगर हम टाइम देते हैं ना, तो हम लोग कभी एक तो गलत रास्ते पे नहीं जा सकते, कभी भी नहीं जाएंगे लाइफ में, कभी भी नहीं जाएंगे। इसे khud se baate करने वाला इंसान है ना, मतलब वो एक खुद का ही दोस्त हो जाता है, ठीक है ना। और दूसरा, अगर आप परमात्मा, ठीक है ना, यानी भगवान पे अगर विश्वास करते हैं ना, ठीक है ना, तो जब भी आपको लगे ना दिन में एक बार, दो बार, तीन बार, जब भी, तो आपको ना gratitude रखना चाहिए मेरे हिसाब से। हम हम सब इंसान हैं तो हमें ना झुक के रहना चाहिए तुरंत, मतलब जितना हो सके ना। जब भी मैं तो देखो जॉब पे जाता हूँ ना, तब भी, जॉब से आऊँगा तब भी, जब भी मौका मिलता है ना, मैं तो हमेशा मतलब सिर झुकाता हूँ और हमेशा कहता हूँ कि thank you. हमेशा बुरे से बुरे वक्त में, मतलब पता है जब हमें लगता है ना कि कोई नहीं खड़ा हमारे साथ, तब लगता है कि कुछ तो है ऐसा अंदर जो हमें बार बार बोल रहा है, ठीक है, कि नहीं मैं हूँ, तू कोई दिक्कत नहीं है, तू आगे बढ़, ठीक है ना, तुम ये काम कर सकते हो। पर हमने ना उस आवाज़ को इतना दबा दिया है ना अंदर, अपने अंदर, ठीक है, और इस वजह से ना हम प्रॉपर तरीके से मतलब सही रास्ते पे जाने में हमें दिक्कत होती है, ठीक है। हमेशा ध्यान रखें कि आप क्या करना चाहते हो, क्या बनना चाहते हो, आप अपनी ज़िंदगी में क्या चाहते हो, ठीक है ना। ये सब चीज़ें आपके डिसीजंस पे डिपेंड करती है, ठीक है। अब हर आदमी जैसे देखो, ज़रा सोचो कि लोग कहते हैं कि भाई प्यार, ठीक है ना, प्यार क्या प्यार, भाई अब सोचो ज़रा, आप सबको पता है कि मतलब लोग कितना एक दूसरे को धोखा देते रहते हैं, लोग कितने ज़्यादा फ्रॉड है, मतलब ठीक है, एकदम आपको लगेगा कि अरे यार, ठीक है। पता है इसके मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, हमेशा ना मतलब सच्चा प्यार है ना परमात्मा से हो सकता है और किसी से नहीं हो सकता। मेरी पर्सनल ओपिनियन ये है। पर इसका मतलब ये नहीं है कि हमें किसी इंसान से नहीं हो सकता, हमें जानवर से भी लगाव हो सकता है, पता है। जैसे हमने कोई डॉगी रखा है, कोई कैट रखी है, तो मतलब ऐसा लगेगा कि जैसे ये भी परिवार का ही बंदा है, एक भाई की तरह लगेगा, एक दोस्त की तरह लगेगा। मतलब उसका होना भी बहुत बड़ी बात हो जाती है। ये पता क्यों होता है? ये इसलिए होता है क्योंकि ना कहते हैं ना कि कण कण में भगवान बसते हैं, ठीक है ना। तो हमारा, हमें ना मतलब जिस भी चीज़ को हम देखते हैं ना, हमने उस चीज़ को ना देख के उसके अंदर जो भगवान बैठे ना उनको देखेंगे ना, तो, तो हमें ना बाकी चीज़ें ना, आप लोगों को ना सब चीज़ें ऐसे लगेगी यार यार बेचारा। जब कोई हमें धोखा देना तो हमें ये लगने लगेगा कि मतलब इसने हमें धोखा दिया, ये, ये तो खुद ही इतना परेशान है, ये मतलब बेचारा एकदम, मतलब यार इसको ये तो खुद ही परेशान है, बहुत ज़्यादा परेशान है, ठीक है। तो हम वैसे भी ए, क्या होता है ना कि लाइफ बहुत बड़ी होती है, ठीक है, और लोगों को लगता है कि भाई कोई सहारा हो हमारा, है ना, और कोई हो कि जिसके साथ हम बैठ के बातें कर सकें, जिसके साथ हम शेयर कर सकें अपना सब कुछ, है ना। मतलब ऐसे भी लोग देखे हैं मैंने कि मतलब उस उनके लिए ना कुछ भी कर दो, मतलब कुछ का मतलब आप कितना भी कुछ कर दो उनके लिए, ठीक है ना। एक टाइम पे वो ये भी बोल देंगे कि मतलब उनको आपको लगेगा कि मतलब ऐसे ही फिजूल में मतलब अपना टाइम और पैसा और हर चीज़ मैंने वेस्ट कर दी, अपने सपने तक खो दिए इस इंसान के लिए, और आज देखो ये इंसान, ठीक है ना। तो मेरे ख्याल से कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि इंसान की फितरत ही ऐसी होती है, आप जाने दो, माफ़ कर देना चाहिए, ठीक है। लेकिन ना एक बात हमेशा ध्यान रखना कि आपके अंदर जो बदलाव होते हैं ना वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, कि आपके विचार कैसे हैं, ठीक है ना। आपकी सोच नहीं, सोच है ना वो बहुत मायने रखती है लाइफ में ना। सबसे इंपॉर्टेंट होती है कि भाई हमारी सोच कैसी है। अगर हमारी सोच अच्छी होगी ना तो लाइफ में जीने के रूल क्या होते हैं। अक्सर लोग कहते हैं कि नहीं पैसा होना चाहिए, पैसा ही सब कुछ है आज के टाइम पे। अक्सर ये लाइन तो आज के टाइम पे हर कोई बोलता है कि पैसा ही नहीं हो तो ज़िंदगी नहीं जी सकते। देखो पैसा तो होना ही चाहिए, तो सबको पता है, ठीक है ना। पर पैसा ही सब कुछ नहीं होता, ये भी हमें पता है, अंदर से जानते भी हैं। वो अल्टीमेट खुशी दे ही नहीं सकता पैसा, ठीक है ना, क्योंकि वो परमानेंट नहीं है। आज हमारे पास है, कभी किसी के पास है। तो परमानेंट क्या है? परमानेंट है जो हमारे, ठीक है, अंदर, जो हम अंदर से कैसे हैं ना, मतलब वो चीज़ इंपॉर्टेंट है, उसको हमें परमानेंट बनाना चाहिए, है ना, और उसी को परमात्मा बोलते हैं, ठीक है। तो एक बात हमेशा ध्यान रखें कि आप आगे बढ़ें, ठीक है, और कुछ भी करो ज़िंदगी में, एक तो पहली चीज़ तो ना किसी भी इंसान को ना धोखा नहीं देना चाहिए। उससे ना ये तो पता नहीं कि सामने वाला कैसा है, कौन कैसा है, ये तो छोड़ो आप बातें, लेकिन इससे ना एक बात तो क्लियर हो जाएगी, आप है ना हमेशा सुकून में रहोगे कि यार चाहे कुछ भी हो मैंने धोखा नहीं दिया, ठीक है। एक तो ये चीज़ क्लियर हो जाएगी। दूसरा ना मतलब आप है ना कभी भी भीड़ के पीछे मत भागना कभी भी लाइफ में कि दस लोग ये काम कर रहे हैं तो मैं भी करूँ, नहीं। आप हमेशा देखना भले ही दो पैसे कम मिल जाएं, कोई दिक्कत नहीं है, सिर्फ पैसे की वजह से इसलिए नहीं करना है कोई काम, ठीक है ना, कि बस पैसे ज़्यादा मिल रहे हैं, ठीक है ना। तो याद रखना, काम अगर ऐसा है ना कि जिसको आपको करने में इंजॉय फील होता है, आपको लगता है कि यार यही वो काम है, ठीक है ना। मतलब अगर आपका काम फेवरेट होगा ना, अगर आपको ये पता है ना कि ये काम करना मुझे बहुत पसंद है, तो आप कभी भी थकोगे नहीं उस काम को। आप दस घंटे बीस घंटे लगातार, दो महीने छुट्टी भी नहीं लोगे, दो साल भी छुट्टी नहीं लोगे आप, ठीक है ना। तो ये चीज़ें ना सब ध्यान रखना आप, ठीक है। तो हमेशा लाइफ में I hope, मतलब आज मैंने इतना कुछ बोला है, ठीक है। और मैं अपनी बताऊं पर्सनली, जैसे मेरे को ना मतलब गाड़ी बाइक वगैरह ये सब चीज़ें कुछ भी लगती नहीं है ऐसा, ठीक है। मेरे को ऐसा नहीं लगता कि बाइक खरीद लूँ, ठीक है ना, या गाड़ी खरीद लूँ। मैंने जब भी पैसे कमाए ना, मैं ज़्यादातर अपने बुक्स वगैरह पे ही बुक्स खरीद ली, पढ़ाई करनी है, ठीक है ना, बच्चों को पढ़ाना है, एज ए टीचर मैं टीचर हूँ तो बस बच्चों को पढ़ाना है, ठीक है ना। मतलब यही बस मैं ये सोचता हूँ कि ज़िंदगी में जो मैंने चीज़ें देखी है ना, उनसे मैंने क्या सीखा, और जो मैंने सीखा ना वही मैं लोगों के साथ शेयर कर सकूँ, बस इतना ही, ठीक है। तो लाइफ है ना आपको बहुत तोड़ती है, बहुत तोड़ती है, और जब आप टूटते हो ना और तब भी आप ये सोचते हो ना कि नहीं, ठीक है, मतलब एक तो ऊपर वाले पे विश्वास नहीं खोना है, ठीक है ना, पहली चीज़। दूसरी चीज़ कि नहीं, गलत रास्ते पे नहीं जाऊंगा, मैं जाऊंगा तो सही रास्ते पे जाऊंगा, चाहे कुछ भी हालात कितने भी बुरे हों। तो आप है ना हमेशा एक चीज़ देखना, आपके साथ कभी गलत नहीं होगा। आपको लगेगा ऐसा कि गलत हुआ, पर गलत होते हुए भी आप सुकून में होगे अंदर से, अंदर से कहीं ना कहीं आपको ना मतलब ऐसा नहीं होगा गिल्टी जैसा कुछ अलग अंदर से ना आप अजीब सा लगेगा कि टूट गए यार, कोई नहीं है। रो सकते हो आप, खूब रो, है ना, रोने से मन हल्का होता है। अक्सर लोग कहते हैं कि मर्द रोते नहीं है, नहीं भाई मैं तो रोता हूँ, बाकी का तो पता नहीं है ना, मेरे हिसाब से तो रोना चाहिए। क्यों रोना चाहिए भाई, दुख है तो रोएगा ही इंसान, और क्या करेगा, है कि नहीं है। और रोने में क्या बुराई है, ठीक है। गलत रास्ते में जाने में बुराई है, रोने में बुराई थोड़ी है ना, ठीक है। और कई बार तो रोने में ऐसा लगता है कि रो दो, ऐसा ऐसा फील होता है कि जैसे कि नहा के आते हैं ना, जैसे फ्रेश एकदम, वैसा लगता है कि मन हल्का हो जाता है, है ना। तो सुख दुख तो होता ही है, इंसान है तो सुख दुख तो होएगा ही, है ना। तो ये सब चीज़ें ना बिल्कुल ध्यान रखना कि जो चीज़ें आज हमारे लिए इतनी इंपॉर्टेंट होती हैं ना, पाँच साल, सा-, दो साल, तीन साल, चार साल, पाँच साल, दस साल के बाद हमारे लिए वो कुछ वैल्यू नहीं रखेगी। तो ज़्यादा मतलब चीज़ों को सीरियसली नहीं लेना लाइफ में ना, ठीक है ना। अपने जो भी आप काम करना चाहते हो, जो भी आपके सपने हैं। और दो चीज़ें मैं बताऊं, एक तो ना माँ बाप और दूसरा टीचर। अगर माँ बाप और टीचर अच्छे मिल जाए ना आज के टाइम पे, वो भी है ना, तो वही आज के टाइम पे अगर आप माँ बाप अगर, अगर आपके अच्छे हैं और अगर टीचर आपका अच्छा मिल जाए कोई, तो मतलब मैं तो कहता हूँ बस हमेशा उनकी रिस्पेक्ट करो एक तो, है ना, तो उनके बताए हुए रास्ते पे चलना, क्योंकि भाई हमें कम पता है। देखिए अगर आप कम एज के हैं और आप ये वीडियो देख रहे हो तो आपको पता ही है कि भाई कम एज में ना पता है बच्चा होता है, बच्चे को क्या लगता है ना, उसे लगता है कि मुझे ना हर चीज़ पता है, ठीक है ना। वो, वो हर चीज़ उसको लगता है कि जैसे उसको लगता है कि जो मैंने बोला ना बस वही सच है, बाकी सब झूठ है। वो इसलिए क्योंकि उस लेवल पे उसको नॉलेज ही नहीं है उतना। अगर नॉलेज होना है तो एक इंसान अगर बहुत ज़्यादा पढ़ा लिखा है ना और वो सब चीज़ें अगर समझ चुका है, ठीक है ना, तो वो धीरे धीरे ना शांत हो जाता है, बहुत ज़्यादा शांत हो जाता है, ठीक है ना, क्योंकि उसे ना सच दिखने लगते हैं मतलब। और ऐसे सच कहते हैं ना कि मतलब जब आदमी बहुत ज़्यादा समझदार हो जाता है ना तो एक लाइन होती है ना, एक अगर कोई सेंटेंस बोलता है, कोई लाइन बोलता है, उस लाइन के बीच में अगर साइलेंट भी आ जाए ना, उस साइलेंट को भी वो पढ़ सकता है। तो इतनी समझदारी बहुत कम लोगों में होती है, बहुत ही कम लोगों में होती है, ठीक है। तो हमेशा अच्छे से डिसीजंस लें, डिसीजंस बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं लाइफ में। हमेशा सही रास्ते पे चलें, सही रास्ते पे चलना ही मतलब ज़रूरी है। और साथ में ठीक है ना, सुबह शाम दिन में जब भी आपको लगे, और मेरा पर्सनली ऐसा ही मानना है कि ना लोगों की ना हमेशा मदद करनी चाहिए, ठीक है ना, अनजान लोगों की, अपने लोगों की तो भाई सभी करते हैं, उसमें कौन सी बड़ी बात है, है ना, ठीक है। तो मतलब आप कहीं पे जा रहे हो और आपके अंदर से फीलिंग आती है कि यार करना है, ये काम करना है, ठीक है ना, तो भाई मतलब आपको मदद करनी चाहिए और उसका ना क्रेडिट नहीं लेना चाहिए, ठीक है ना। क्रेडिट का मतलब है कि सोसेबाजी नहीं करनी है कि भाई ये और वो, आप करते चलो, ठीक है ना। ज़िंदगी में सबसे इम्पोर्टेंट होता है, ठीक है ना, हम पैसे कमाएं या कर्म कमाएं, ठीक है ना, भले ही बैंक का अकाउंट खाली हो लेकिन कर्म का अकाउंट खाली नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। ये लाइफ की वे इम्पोर्टेंट बातें हैं जो आपको मतलब आप, आप सोचो कि आपके पास है ना बहुत कुछ हो, बहुत एक लिमिट से ज़्यादा, समझ रहे हो, मतलब सोचो कि आप साढ़े चार करोड़ की कार में बैठे हो, दो करोड़ की कार में बैठे हो, लेकिन आप, आप है ना मतलब विचारों से इतने शांत हो कि आपको, आप है ना एक, एकदम इतने नॉर्मल तरीके से, इतने सादगी, इतनी नॉर्मल तरीके से हो कि आप किसी के साथ, किसी गरीब इंसान के साथ बैठ के, ठीक है ना, उसके साथ खाना खा सको। इस, इस लेवल तब पता लगेगा कि मतलब हम कितने बड़े हैं, है ना। गांधी जी कहते थे कि हम अपने से छोटे के साथ कैसा व्यवहार करते हैं, इससे पता लगता है कि हम इंसान कैसे हैं, है ना। तो चलिए आज के लिए इतना ही। और एकदम मतलब जो बोलते हैं ना, ये पर्सनल मेरी अपनी चीज़ है, मैं ऐसा करता हूँ, ठीक है, कि लाइफ में बहुत दिक्कतें झेली हैं, बहुत दिक्कतें, मतलब एकदम ऐसी दिक्कतें और जब जब जिस पे विश्वास किया ना, सबने विश्वास तोड़ा है। मतलब इंसान तो ऐसा लगने लगता है एक टाइम पे कि इंसान तो विश्वास के लायक है ही नहीं, ठीक है ना। पर ठीक है, जो भी है उसमें कोई है, सब सभी दुखी हैं और ऐसे ही है। इंसान बस सुख के चक्कर में दौड़ता ही रहता है, उसको लगता है कि हाँ भी, लेकिन हाँ इतना ज़रूर है कि हमें कभी किसी को धोखा नहीं देना चाहिए, पहली चीज़। दूसरी चीज़ भाई एकदम मतलब आप यकीन मानो, ठीक है ना, जब आपके साथ कोई नहीं होगा ना तो आपको लगेगा जैसे भगवान आपके साथ खड़े हैं। बस आप सही रास्ते पे, कंडीशन यही है कि आप, आप किसी के साथ गलत मत करो, ठीक है ना। और जो भी दुख आते हैं ना, वो दुख भी ना मतलब उसको भी इंजॉय करो ना, मतलब ठीक है ना। मतलब बुरा दिन आए तो बुरे दिन को भी ऐसा सोच, ऐसा क्यों सोच रहे हो कि झेलना पड़ रहा है, झेलना क्या है, ठीक है ना, हो चला जाएगा वो, कौन सा परमानेंट है जब, है ना, हर चीज़ परमानेंट थोड़ा होता है कुछ भी, ठीक है ना, ना सुख ना दुख, है ना। और तो इसलिए ना बिल्कुल एकदम आराम से शांति से खाओ पियो, ठीक है ना, खुश रहो। और खुश रहने का एक ही मंत्र है कि लोगों के लिए बुरा मत सोचो, उनके लिए बुरा मत करो, ठीक है ना, वरना आपको लगेगा किसी का मजाक उड़ा के आपको लगता है ना कि भाई मज़ा आ गया, चार लोग खड़े हैं, किसी एक कोई जा रहा था उसका मजाक उड़ा तो उसको लगता है कि भाई सही है, मज़ा आ गया, ठीक है ना। ऐसे तो कुछ नहीं है, ठीक है ना। ये तो मतलब बचपन में तो हो जाती हैं ये चीज़ें, ठीक है ना। अगर कम एज है तो थोड़ा सा समझ कम होती है इस वजह से, पर अगर एक समझदार इंसान, पढ़ा लिखा इंसान भी इस तरीके से, बाकी तो सब जानते हैं, ठीक है ना, कि सही क्या है गलत क्या है, सबको पता है। अपने डिसीजंस बहुत सोच समझ के लेना, ठीक है। I hope आपको क्लियर होगा एकदम और इस वीडियो ने आपकी हेल्प की होगी, ठीक है। आगे बढ़ें, मेरी यही आशा है आप लोगों से कि सब आगे बढ़ें। और बुरा वक्त भी चला जाता है, ठीक है ना, क्योंकि अच्छा भी चला गया, ठीक है, तो बुरा भी चला जाएगा, और जब अच्छा आएगा तो वो अच्छा भी चला जाएगा, हमेशा ध्यान रखना। तो अच्छा और बुरा कुछ नहीं टिकता है, ठीक है। टिकते हैं तो आप कैसे इंसान हैं, आप कैसे कर्म कमा रहे हैं, ठीक है ना, और चलते चलो, ठीक है, लाइफ है, और बस आप अपना काम करो जो आपको पसंद है, ठीक है ना। जितना लोगों की मदद कर सकते हैं, जितना आप अच्छा कर सकते हैं वो करते चलो। gratitude रखें, ऊपर वाले ने दिया है उसी का है सब कुछ, है ना। चलिए आज के लिए इतना ही, ठीक है, और thank you, आज के लिए इतना ही। I hope आप लोगों की कुछ हेल्प हुई होगी। चलिए बाय।